नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम excel में Pivot Table इंसर्ट करना सीखेंगे। तो उसके लिए हमें क्या चाहिए, एक टेबल चाहिए। अब यहाँ पे एक टेबल है जिसके अंदर क्या है, सीरियल नंबर का कॉलम, पर्टिकुलर का कॉलम, क्वांटिटी का column and price in rupees का कॉलम है। सबसे पहले क्या करना होगा, हमें इस टेबल को सेलेक्ट करना है, देन इंसर्ट के Pivot Table ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड देन ओके पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे एक सेकेंड शीट आ गया है और यहाँ पे Pivot Table हम रिपोर्ट बिल्ड कर सकते हैं। राइट हैंड साइड में देखिए क्या है आपका Pivot Table फील्ड्स है, यानी जो भी टेबल दिया था उसके हेडिंग्स यहाँ पे दिख रहे हैं। आपको ऐसे फोर एरिया दिख रहे हैं जहाँ पे हम इस फील्ड को ड्रैग कर सकते हैं या अरेंज कर सकते हैं। तो कौन से एरिया है, filter, column, row and value. Suppose मैंने पर्टिकुलर जो फील्ड है उस पर टिक किया तो वो कहाँ पे अरेंज हो गया है, ऑटोमेटिक रो, रो जो एरिया है उसमें अरेंज हो गया। देखिए इस तरीके से दिखेगा आपका। अगर पर्टिकुलर को, पर्टिकुलर को उठा के ड्रैग करके मैंने कॉलम वाले एरिया में रखा तो देखो उस, इस तरह से कॉलम में दिखेगा। अगर उसको उठा के मैंने वैल्यू में रखा तो ये देखिए काउंट फॉर्मूला लगा के उसकी वैल्यू आ जाएगी। अगर उसको ड्रैग करके मैंने फिल्टर में रखा तो देखो इस तरह से वो फिल्टर फॉर्म में आ जाएगा। इस, इसको अगर मैंने उठा के ड्रैग करके बाहर ऐसे छोड़ दिया तो वो चला जाएगा। फिर नॉर्मल एक Pivot Table बिल्ड करने के लिए ऐसे कुछ आएगा। अब मैं क्या करता हूँ, पर्टिकुलर पे टिक करता हूँ तो कहाँ पे आ गया वो, रो एरिया में आ गया। क्वांटिटी पे मैंने टिक किया तो वो कहाँ पे आया, वैल्यू एरिया में आ गया। फिर मैंने प्राइस इन रुपीज़ पे टिक किया तो वो कहाँ आया, वैल्यू में। तो इस तरीके से दिखेगा। लेकिन यहाँ पे देखो इसकी हेडिंग्स कैसे आ रही है, sum of quantity, sum of price in rupees. अब इसकी हेडिंग हमें बराबर करनी है तो कैसे करेंगे, यहाँ पे डबल क्लिक कीजिए। डबल क्लिक करने के बाद देखिए सम ऑफ क्वांटिटी आ रहा है। आप क्या कीजिए, यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए, इसको डिलीट कीजिए। जैसे ही आप ओके करेंगे तो एक एरर आएगा, pivot table field name already exist. अब क्या कर सकते हैं, ओके कीजिए, यहाँ पे एक बस स्पेस दीजिए। स्पेस देने के बाद जैसे ओके करेंगे तो ये उसका नाम जो है चेंज हो जाएगा। सेम थिंग आप sum of price in rupees पे भी डबल क्लिक कर सकते हैं। सम ऑफ जो प्राइस है उसे आप डिलीट कर सकते हैं। जैसे ही ओके करेंगे इसमें भी एरर आएगा, तो आप क्या कीजिए, यहाँ पे भी एक स्पेस दे दीजिए एंड देन ओके। तो इस तरह से एक छोटा सा रिपोर्ट तैयार हो गया है। अब मैं क्या करने वाला हूँ, ये जो सीरियल नंबर का जो हेडिंग था, ये जो फील्ड है, इसको उठा के मैं फिल्टर में ऐसे ड्रैग कर देता हूँ। ड्रैग करने के बाद देखिए ये फिल्टर फॉर्म में आ गया। सपोज मैंने टू पे क्लिक किया एंड देन ओके, ये देखिए सिर्फ जो सीरियल नंबर टू है उसका डेटा दिखेगा। लेकिन मुझे और भी डेटा देखने हैं तो क्या करना होगा, यहाँ पे एक ऑप्शन है select multiple items, just click कीजिए। आप और भी जो आइटम्स है वो सेलेक्ट कर सकते हैं एंड देन ओके. तो इस तरीके से आप Pivot Table रिपोर्ट जो है बिल्ड कर सकते हैं। तो Pivot Table रिपोर्ट बिल्ड करने के लिए एक टेबल भी चाहिए। तो इस वीडियो में हमने सीखा कि किसी भी टेबल से Pivot Table का रिपोर्ट कैसे बनाना है, Pivot Table कैसे इंसर्ट करना है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।